दरसल आपको याद होगा पिछले महीने एक महिला से पूशा गया आपकी आये दुगनी हो गई उस महिला ने कहा हो गई ये हैं देश के क्रांतिकारी पत्रकार जिनकी क्रांतिकारी पत्रकारिता के पुराने नमूने तो आपको याद हुँ होगे करामतिकारी पत्रकार साहब कैसे अपने ही देश के प्रधान मंत्री को बदनाम करने के लिए क्रामतिकारी पत्रकारिता कर रहे हैं अब जरा उसका नमूना भी देख लीजिए किसानों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के वक्त ये महिला पियम मोदी को बार बार बता रही थे कि उसकी आयद्धान की खेती से नहीं बलकि सीता फल के व्यापार से दोगुनी हुई है हम लोग पहले दो एकड़ में धान लगाते थे सर उसमें ज्यादा हम लोग को बेनीफिट नहीं मिलता था कांकेर में छीता फल बहुत अधिक जिसे दिल्ली में सरीफा के नाम से जाना जाता है सर हम उसी प्रोजेक्ट पर काम करने लगे फिर हम लोग आत्मा क्रिशी आत्मा परियोजना से हम लोग जुड़े उसके बाद हम लोग को जो पचास रुपए मिलता था उसमें हम लोग अभी सीधा सास रुपए मुनाफ़ा कमाते हैं सर मगर पत्रकार साहब को तो क्रांतिकारी पत्रकारिता दिखानी थी सीता फल को उन्होंने और उनके रिपोर्टर ने गायब कर दिया और चंद्रमणी से यही कहलवाने की कोशिश करते रहें कि उसकी आयए धान से दोगनी हुई है या नहीं जब आयए धान से नहीं सीता फल से दोगनी हुई है तो चंद्रमणी का जवाब तो यही आना था लेकिन इस खबर को देखने के बाद चंद्रमणी को क्रांतिकारी पत्रकार साहब की असली मंशा समझ में आ गई और उसने खुद सामने आकर इन क्रांतिकारी पत्रकार साहब की पोल पोल दी जिनके रिपोर्टर चंद्रमणी के खेत तक तो गए भी नहीं मैंने चीत खल का पल पनिकालते हैं उससे दो गुनी आय बताई थी उनको वाकई क्रांतिकारी पत्रकार साहब आपकी क्रांतिकारी पत्रकारिता के तो क्या कहने मोदी विरोधी मुहिम चलाने के लिए इतनी छोटी हरकत पर उतर आए कि अपने ही देश के पियम को बदनाम करने लगे